YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
या प्राथमिकताएँ जो आप डिसाइड करते हैं, ये किस तरह डिसाइड करते हैं और ये इश्यूज कैसे ऊपर आए?
देखिए, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि आज़ादी के 70 साल में किसी सरकार का इन विषयों पर ध्यान ही नहीं था। ये, ये कहना तो उनके साथ अन्याय होगा। तो मैं, मैं उस प्रकार से बात करता नहीं हूँ। और मैंने तो लाल किले से ये भी कहा था कि आज हिंदुस्तान जहाँ है वहाँ देश आज़ाद होने से लेकर के सभी सरकारों का, सभी प्रधानमंत्रियों का, सभी राज्य सरकारों का, सभी मुख्यमंत्रियों का, हर जनप्रतिनिधि का कोई न कोई योगदान है। ये मैंने लाल किले पर से कहा था और मैं इसको मानता हूं। लेकिन क्या कारण है कि इतनी योजनाएं हैं, इतना धन खर्च रहा है, सामान्य मानवी की जिंदगी में बदलाव क्यों नहीं आता है? महात्मा गांधी ने हम लोगों को एक सिद्धांत दिया था और मैं समझता हूं किसी भी डेवलपिंग कंट्रीज के लिए इससे बढ़िया कोई सिद्धांत नहीं हो सकता है। महात्मा गांधी ने कहा था आप कोई भी नीति बनाएं तो उस तराजू से तोलिए कि उसका जो आखिरी छोर पर बैठा हुआ इंसान है उसकी जिंदगी में उस नीति का क्या प्रभाव होगा। मुझे महात्मा गांधी की ये बात मेरे गले उतर गई है कि हम नीतियां कितनी ही बढ़ाएं, बड़ी-बड़ी बात करें, लेकिन भाई जिसके लिए बना रहे हैं वो समाज का आखिरी छोर का व्यक्ति, उस पर पहुंचने में हम कहां जाए। मैं जानता हूं, मुझे, मैंने ऐसे कठिन काम सर पे लिए हैं। हो सकता है उन्हीं मेरे कामों को कोई नेगेटिव पेंट भी कर सकता है, लेकिन क्या इसलिए उन कामों को छोड़ देना चाहिए क्या? गरीब जहां पड़ा है पड़े रहने देना चाहिए क्या? और तब जाकर के आप मुझे कल्पना कर सकते हैं, जब किसी छोटी बालिका पर बलात्कार होता है, कितनी दर्दनाक घटना है जी। लेकिन क्या हम ये कहेंगे कि तुम्हारी सरकार में इतने होते थे, मेरी सरकार में इतने होते हैं? मैं समझता हूं इससे बड़ा गलत रास्ता नहीं हो सकता है। बलात्कार बलात्कार होता है। एक बेटी के साथ ये अत्याचार कैसे सहन कर सकते हैं? और इसलिए मैंने लाल किले पर से एक नए तरीके से इस विषय को प्रस्तुत किया था। मैंने कहा अगर बेटी शाम को देर से आती है तो हर मां बाप पूछते कहां गई थी, क्यों गई थी, किसको मिली थी। फोन पे बात करते मां देखते, ए बात बंद करो, किससे बात करती, किसके बात करती। अरे बेटियों को तो सब पूछ रहे हो, कभी बेटों को तो पूछो कहां गए थे।
ये बात मैंने लाल किले से कही थी और मैं मानता हूं ये बुराई समाज की है, व्यक्ति की है, विकृति है, सब होने के बावजूद भी देश के लिए चिंता का विषय है। और ये पाप करने वाला किसी का तो बेटा है। मुझे किताब पढ़ करके गरीबी सीखनी नहीं पड़ रही है, मुझे टीवी के पर्दे पर गरीबी का एहसास करना नहीं है, मैं उस जिंदगी को जी करके आया। गरीबी क्या होती है, पिछड़ापन क्या होता है, गरीबी की जिंदगी से कैसी जद्दोजहद होती है, मैं देख के आया हूं। और इसलिए, इसलिए मैं मन से मानता हूं, राजनीति अपनी जगह पे है। मेरी समाज नीति कहो, मेरी राष्ट्र नीति कहो, मुझे कहती है कि इनकी जिंदगी में कुछ तो बदलाव लाऊं मैं। और तब जाकर के मैंने लाल किले से कहा कि हम 18,000 गांव जहां अभी तक बिजली नहीं पहुंची है, इसका मतलब बाकी गांवों में पहुंची है, जिन्होंने पहुंचाई उनको सौ सौ सलाम, लेकिन 70 साल के बाद 18,000 न पहुंचना, ये भी तो जिम्मेवारी हम लोगों को लेनी चाहिए। और मैंने सरकारी दफ्तर से कहा, मैंने कहा कब करोगे भाई? तो किसी ने कहा साहब 7 साल लगेंगे। मैंने कहा मैं 7 साल इंतजार नहीं कर सकता। और मैंने लाल किले से घोषणा कर दी, मैं 1000 दिन में काम पूरा करना चाहता हूं। कठिन काम था, दुर्गम इलाके थे, कहीं तो एक्सट्रीमिस्ट लोग, माओवादियों का इलाका था। 18,000 गांवों में बिजली पहुंचाने का काम करीब करीब पूरा हुआ। अब शायद 150 पौने दो सौ गांव बाकी हैं, काम चल रहा है। आप कल्पना कर सकते हैं कि गरीब मां शौचालय जाने के लिए सूर्योदय से पहले जंगल जाने के लिए सोचती हैं और दिन में कभी जाना पड़े, शारीरिक पीड़ा सहती हैं, लेकिन सूरज ढलने तक का इंतजार करती हैं, वो शौचालय के लिए नहीं जाती हैं। उस माँ को कितनी पीड़ा होती होगी, कितना दर्द होगा होगा, उसके शरीर पर कैसा जुल्म होता होगा। क्या हम टॉयलेट नहीं बना सकते? ये सवाल मुझे सोने नहीं देते थे। और तब जाकर के मुझे लगा कि माल, मैं लाल किले पर से जाकर के अपनी भावनाओं को बिना लाग लपेट बता दूंगा, जिम्मेवारी बहुत बड़ी होगी। लेकिन मैंने देखा कि देश ने बहुत रिस्पांस दे दिया। जो, जो मेरा आज करीब 3 लाख गांव ओपन डेफिकेशन फ्री हो गए।
और काम तेजी से चल रहा है। और इसलिए लास्ट माइल डिलीवरी ये लोकतंत्र में सरकारों की प्राथमिक जिम्मेवारी है। और इसी पर अभी जैसे मैंने एक बीड़ा उठाया है, पहले उठाया बीड़ा गाँव में बिजली पहुंचाऊँगा, अब बीड़ा उठाया है घर में बिजली पहुंचाऊँगा। चार करोड़ परिवार ऐसे हैं भारत में, टोटल 25 करोड़ परिवार है, सवा सौ करोड़ जनसंख्या है, लेकिन करीब करीब 25 करोड़ परिवार है। आजादी के 70 साल बाद चार करोड़ परिवारों में आज भी 18वीं शताब्दी की जिंदगी है, वो दिया जला करके गुजारा करते हैं। मैंने बीड़ा उठाया है, सौभाग्य योजना के तहत मुफ्त में उन चार करोड़ परिवारों में बिजली का कनेक्शन दूँगा। उनके बच्चे बिजली के में पढ़ेंगे, उनके घर में अगर कंप्यूटर चलाना है, मोबाइल चार्ज करना है तो वो दुनिया से जुड़ेंगे। टीवी लाने का खर्चा मिल जाएगा तो टीवी देखेंगे, बदलती हुई दुनिया देखेंगे। वो दुनिया के साथ जुड़ने के लिए उनके अंदर भी बेसब्री मुझे पैदा करनी है, उनके अंदर वो बेसब्री पैदा करनी है ताकि वो भी कुछ करने के लिए मेरे साथ जुड़ जाए। और वही तो एम्पावरमेंट है। मैं गरीबों का एम्पावरमेंट करके गरीबी से लड़ाई लड़ने के लिए मेरे साथियों की एक नई फौज तैयार करना चाहता हूँ, जो फौज गरीबों से निकली होगी और गरीबी के खिलाफ लड़ाई लड़ेगी और तब जाकर के गरीबी मिटेगी। गरीबी हटाओ के नारे से नहीं होता है।
पर क्या अकेले आप देश बदल पाएँगे?
देखिए, मैं मेहनत करता हूँ, ये बात आपने कही। मैं समझता हूँ देश में इस विषय में कोई विवाद नहीं है। मैं मेहनत करता हूँ, ये मुद्दा ही नहीं है। अगर न करता तो मुद्दा है। सवा सौ करोड़ देशवासियों ने मुझे क्यों यहाँ बिठाया है? न मेरी कोई जाति है, न मेरा कोई वंशवाद है कि मेरे मेरे पिताजी कुछ थे, मेरे दादा कुछ थे, मेरा नाना कुछ थे, मेरी ना कुछ नहीं है जी। तो मेरे पास पूंजी एक ही है, कठोर परिश्रम।
मेरे पास पूंजी है प्रामाणिकता, मेरे पास पूंजी है मेरे सवा सौ करोड़ देशवासियों का प्यार, और इसलिए मुझे ज्यादा से ज्यादा मेहनत करनी चाहिए। और मैं देशवासियों को कहना चाहूंगा कि मैं भी आपके जैसा ही एक सामान्य नागरिक हूं। मुझ में वो सारी कमियां हैं जो एक सामान्य मानवी में होती है।
कि 16 घंटे तो काम नहीं करते सामान्य।
कृपा करके कोई मुझे अलग न समझो, आप मुझे अपने जैसा ही मान लो। और वो हकीकत है। मैं किस जगह पे बैठा हूं वो तो एक व्यवस्था का हिस्सा है, लेकिन मैं वही हूं जो आप हैं, आपसे मैं अलग नहीं हूं। मेरे भीतर एक विद्यार्थी है और मैं मेरे शिक्षकों का बहुत आभारी हूं कि बचपन में मुझे उन्होंने ये रास्ता सिखाया कि मेरे भीतर के विद्यार्थी को कभी मरने नहीं दिया। और मुझे जो दायित्व तो मिलता है उसको मैं सीखने की कोशिश करता हूं, समझने की कोशिश करता हूं। गलतियां नहीं होगी। मैं जब चुनाव लड़ रहा था तो मैंने देशवासियों का कहा था कि मेरे पास अनुभव नहीं है, मुझसे गलतियां हो सकती हैं, लेकिन मैंने देशवासियों को विश्वास दिया था कि मैं गलतियां कर सकता हूं, लेकिन बद इरादे से गलत कभी नहीं करूंगा। लंबे समय तक लॉन्गेस्ट सर्विंग चीफ मिनिस्टर के रूप में गुजरात में काम करने का मौका मिला। अब चार साल होने आए हैं, प्रधानमंत्री का प्रधान सेवक का काम मुझे मिल गया है, लेकिन गलत इरादे से कोई काम नहीं करूंगा, मैंने देश को वादा किया है। अब सवाल यह है, मैंने कभी नहीं सोचा है कि देश मैं बदल दूंगा, ये कभी नहीं सोचा है। लेकिन मेरे भीतर एक भरपूर विश्वास पड़ा है कि मेरे देश में अगर लाखों समस्याएं हैं तो सवा सौ करोड़ समाधान भी है। कोई कल्पना कर सकता है नोटबंदी? आप अगर टीवी खोल करके देखोगे तो नोटबंदी मतलब मुझे अर्जेंटीना के, अर्जेंटीना के राष्ट्रपति मिले थे, तो वो कह रहे थे modi जी मेरे अच्छे दोस्त हैं, बोले मैं और मेरी पत्नी बात कर रहे थे कि मेरा दोस्त गया। मैंने कहा क्यों, क्या हुआ? अरे बोले यार तुमने जब नोटबंदी की तो क्योंकि वेनेजुएला में उसी समय चल रहा था, उनके पड़ोसी हैं लोग तो उनको पता था। तो बोले मेरी पत्नी और हम दोनों चर्चा करते थे, मेरा दोस्त गया। 86% करेंसी कारोबारी व्यवस्था से बाहर हो जाए, टीवी के पर्दे पर लगातार सरकार के खिलाफ धुआंधार आक्रमण हो, लेकिन ये देशवासियों प्रति मेरा भरोसा था कि देश, मेरा देश ईमानदारी के लिए जूझ रहा है।
जी।
मेरा सामान्य देश का नागरिक ईमानदारी के लिए कष्ट झेलने को तैयार है, करने को तैयार है। अगर ये मेरे देश की ताकत है तो मुझे उस ताकत के अनुरूप अपनी जिंदगी को ढालना चाहिए। और उसी का नतीजा है कि आज जितने भी परिणाम आप देखते हैं, modi तो निमित्त है और एक्चुअली modi की जरूरत है। जरूरत क्या है? किसी को भी पत्थर मारना है तो मारेंगे किसको भाई? किसी को कूड़ा कचरा फेंकना है तो फेंकेंगे कहां जी? किसी को गालियां देनी है तो देंगे किसको? तो मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूं कि मेरे सवा सौ करोड़ देशवासियों पर कोई पत्थर नहीं पड़ रहे हैं, कोई कीचड़ नहीं उछाल रहा, कोई गालियां नहीं पाड़ दे रहा है। मैं अकेला हूं, लेता रहता हूं, झेलता रहता हूं। मैं, मैं आपकी तरह, आपकी तरह कवि तो नहीं हूं, लेकिन हर युग में कोई न कोई कुछ तो लिखते ही रहते हैं। आप में से सबने लिखा होगा, लेकिन हम सब कवि नहीं बन सकते, वो तो प्रश्न नहीं बन सकते हैं। लेकिन मैंने कभी लिखा था क्योंकि मैं ऐसी जिंदगी गुजार करके आया हूं, तो मेरी जिंदगी में ये सब झेलना बड़ा स्वाभाविक था, क्योंकि हम ठोकरें खाते खाते आए हैं जी, पर बहुत प्रकार की परेशानी से निकल के आए हैं।
जी,
तो मैंने लिखा था कि जो लोग मुझे, मुझे पूरी कविता के शब्द आज याद नहीं, लेकिन किसी को रुचि होगी तो मेरी एक किताब है, जरूर आप देख लेंगे। मैंने उसमें लिखा था, जो लोग मुझे पत्थर फेंकते हैं मुझ पर, मैं उन पत्थरों से ही पक्थी बना देता हूं और उसी पक्थी पर चढ़ करके आगे चलता हूं। मेरा कंसेप्ट रहा है टीम इंडिया।
सिर्फ सरकार में बैठे हुए लोग नहीं, ब्यूरोक्रेसी है, राज्य सरकार है, फेडरल स्ट्रक्चर के लिए मेरी बहुत बड़ी प्राथमिकता है। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को मैंने कॉम्पिटिटिव कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की दिशा में ले जाने का प्रयास किया है। मैंने अभी देश के 115 डिस्ट्रिक्ट, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट को आइडेंटिफाई किया है। मैं उनको प्रेरणा जगा रहा हूं कि आप अपने स्टेट के जो एवरेज हैं वहां तक आ जाओ, मैं आपके साथ खड़ा हूं। मैं उनको उत्साह बढ़ा रहा हूं और वो कर रहे हैं। और उसी का परिणाम है कि टॉयलेट का लक्ष्य करता हूं, पूरा हो जाता है। 18,000 गांव में बिजली, कोई modi खंभा डालने गया था क्या? खंभा डालने के लिए मेरे देशवासी गए थे, बिजली पहुंचाने वाले मेरे देशवासी गए थे। और इसलिए महात्मा गांधी की वो बात जिसने मुझे जीवन में एक मंत्र के रूप में लिया है कि आजादी के लिए दीवाने बहुत थे, आजादी के लिए मरने वाले लोग भी बहुत थे, और उनकी त्याग तपस्या को कोई कम नहीं आंक सकता है, उनकी शहादत को कोई कम नहीं आंक सकता है। लेकिन गांधी ने आजादी को जन आंदोलन बना दिया, मैं विकास को जन आंदोलन बना रहा हूं। modi अकेला कुछ नहीं करेगा और modi ने कुछ नहीं करना चाहिए, लेकिन देश सब कुछ करे और modi में और सरकारें कभी-कभी तो मैं कहता था, जब मैं गुजरात में था तो एक बात करता था, मैंने कहा हमारा देश ऐसा है कि सरकार रुकावट बनना बंद कर देना तो भी देश बहुत आगे बढ़ जाता है। उन मूलभूत विचारों से मैं चलने वाला इंसान हूं जी। देखिए, मैं अनुभव करता हूं कि तीन बातों पर मेरा एक आग्रह है। मैं कोई बड़ी-बड़ी बातें करने वाले लोगों में से नहीं हूं। मैं, मेरी जिंदगी का बैकग्राउंड ही ऐसा है तो मैं, हमारे मेघनाथ भाई बैठे हैं यहाँ पर, मैं कोई उस प्रकार की बातें करने वाली कोई मेरी परंपरा नहीं है। लेकिन तीन चीजें हैं, बच्चों को पढ़ाई, युवा को कमाई, बुजुर्गों को दवाई। ये चीजें हैं जो हमें एक स्वस्थ समाज के लिए चिंता करनी चाहिए। मैंने अनुभव किया है कि कितना ही अच्छा परिवार हो, कोई व्यसन ना हो, कोई बुराइयां ना हो, कुछ ना हो, बहुत अच्छे ढंग से चलता हो परिवार, किसी का बुरा भी ना किया हो, लेकिन उस परिवार में अगर एक बीमारी आ जाए कल्पना की होगी भी चलो अब बच्ची बड़ी हो गई है, बेटी के हाथ पीले करने हैं, शादी करवानी है और घर में एक व्यक्ति की बीमारी हो जाए, पूरा प्लान खत्म हो जाता है, बच्ची कमारी रह जाती है, बीमारी पूरे परिवार को तबाह करके चली जाती है। एक गरीब आदमी ऑटो रिक्शा चला रहा है, बीमार हो गया, एक व्यक्ति बीमार नहीं होता है, पूरा परिवार बीमार हो जाता है, सारी व्यवस्था बीमार हो जाती है। और तब जाकर के हमने कुछ सोचा, तो हमने हेल्थ सेक्टर में एक बड़ा होलिस्टिक अप्रोच लिया है। कुछ लोग इसको मोदी केयर के रूप में आज प्रचलित कर रहे हैं। मूलतः योजना है आयुष्मान भारत, और उसमें हमने प्रिवेंटिव हेल्थ की बात हो, अफोर्डेबल हेल्थ की बात हो, और सस्टेनेबल चेंज की बात हो, इन सारे पहलुओं को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं। इसके दो कंपोनेंट हैं। एक, हम देश में करीब करीब डेढ़ लाख से ज्यादा वेलनेस सेंटर क्रिएट करना चाहते हैं ताकि अगल बगल के 12-15 गांव के लोगों के लिए हेल्थ की सारी सुविधाएं उपलब्ध हो और वो सारे टेक्नोलॉजी ड्रिवन हो, ताकि बड़ी अस्पताल से जुड़ करके वहां पेशेंट आए तो उसको तुरंत गाइड करें, क्या दवाइयां चाहिए, व्यवस्था करें। दूसरा, प्रिवेंटिव हेल्थ को बल मिले, चाहे योगा हो, चाहे लाइफस्टाइल हो, इन सारी चीजों को प्रिवेंटिव हेल्थ के लिए, चाहे न्यूट्रिशन हो। हमने एक पोषण मिशन शुरू किया है women on child health care के लिए, उसकी दौर हमने काम किया है। दुनिया के समृद्ध देशों में भी मैटरनिटी लीव के लिए आज भी उतनी उदारता नहीं है जितनी हमारी सरकार ने आकर के की है। मुझे मानता हूँ यूके के लोग भी जान करके खुश हो जाएंगे। हमने उन बच्चों के स्वास्थ्य की चिंता करते हुए, उस माँ के स्वास्थ्य की चिंता करते हुए मैटरनिटी लीव 26 वीक कर दिया है। एक और पहलू है कि परिवार को एक ऐसी व्यवस्था दी जाए, भारत के करीब 10 करोड़ परिवार, यानी 50 करोड़ पॉपुलेशन, एक प्रकार से आधी जनसंख्या, उनको साल भर में 5 लाख रुपया तक की बीमारी का खर्चा सरकार भुगतान करेगी। एक साल में परिवार के एक व्यक्ति, सब व्यक्ति अगर जितनी बीमारी होती है 5 लाख रुपए तक का पेमेंट सरकार देगी। इसके कारण गरीब की जिंदगी में ये जो संकट आता है उसे मुक्ति मिलेगी।
जी।
मैं जानता हूं बड़ा बड़ा भगीरथ काम है, लेकिन किसी को तो करना चाहिए। दूसरा, इसके कारण जो प्राइवेट हॉस्पिटल आने की संभावना है, टायर टू टायर थ्री सिटी में अच्छे हॉस्पिटल का नेटवर्क खड़ा होगा, क्योंकि उनको पता है कि पेशेंट आएगा, क्योंकि पेशेंट को पता है कि मेरे पैसे कोई देने वाला है तो वो जरूर जाएगा। थोड़ी सी बीमारी आएगी तो आज नहीं जाता है, वो कहता है छोड़ो यार दो दिन में ठीक हो जाऊंगा, वो जेल लेता है। लेकिन जब पता है कि तो जाएगा। अस्पताल को भी पता है कि भाई पेशेंट जरूर आए ताकि पैसे देने वाला कोई और है, और इसके कारण नए हॉस्पिटल का चेन बनेगा। और मैं मानता हूं निकट भविष्य में, और आप में से जो हेल्थ के क्षेत्र में काम करना चाहते हैं, एक हजार से ज्यादा नए अच्छे हॉस्पिटल बनने की संभावना पैदा हुई है। ये परमानेंट सॉल्यूशन इसमें से पैदा होने वाले हैं। उसी प्रकार से दवाइयां, पैकिंग अच्छा होता है, दवाई लिखने वाले को भी कुछ मिलता रहता है। आप जानते होंगे डॉक्टरों की कॉन्फ्रेंस कभी सिंगापुर होती है, कभी दुबई होती है, हैं? वहां कोई बीमार है इसलिए नहीं जाते, लेकिन फार्मास्यूटिकल कंपनियों के लिए जरूरी है, करते हैं। तो हमने क्या किया, जेनरिक्स मेडिसिन्स, और वो उतनी ही उत्तम क्वालिटी की होती है। जो दवाई सौ रुपये में मिलती थी वो आज जेनरिक मेडिकल स्टोर में पंद्रह रुपये में मिलती है। करीब तीन हजार ऐसी हमने जन औषधालय का काम किया है और और भी हम बढ़ा रहे हैं ताकि सामान्य व्यक्ति, और उसको हम प्रचारित भी कर रहे हैं।
जी बहुत।
उसी प्रकार से अगर जाएंगे तो डॉक्टर बताएगा भाई हार्ट की बीमारी अब आपको तो पता नहीं चलता है, दिखता तो नहीं है अंदर, डर लगता है हाँ हार्ट यार कुछ होगा तो, तो डॉक्टर कहेगा स्टेंट रखना पड़ेगा। तो कहता है भाई चलो, फिर कहता है देखो ये दो स्टेंट है, ये रखोगे तो दो लाख का होगा, ये रखोगे तो एक लाख का होगा। तो वो सोचता है दो वाला क्यों और एक वाला क्यों? तो कहता है दो वाला लिया तो जीवन तक चलता है, एक वाला लिया तो चार छः साल के बाद नया। तो फिर वो कहता है यार फिर यही लगवा लो दो वाला, तो बेचारा कर्ज से पैसा ले आता है। मैंने जरा पूछा, मैंने कहा यार ये क्या चीज़ है दो दो लाख रुपए की। मैंने नेगोशिएशन शुरू किए और आप हैरान होंगे करीब करीब साठ से अस्सी परसेंट कीमत कम हो गई। जो डेढ़ लाख दो लाख होता था वो आज बीस हजार पच्चीस हजार में हो रहा है गरीब की से। उसी प्रकार से नी ट्रांसप्लांट करीब करीब अब लोगों का आदत तो रही नहीं आसन योगा करने की, वो मैं कह कह कर थक जाता हूँ भी योगा करो, अब ये चलता नहीं है तो कहते हैं चलो स्क्रू मिजाज फिट करवा दो, अब बहुत पैसे लेते हैं, मैंने उनको भी खर्च, तो ऐसे कई पहलुओं को लिया है हमने। पूरे हेल्थ सेक्टर को एक होलिस्टिक अप्रोच से हम काम कर रहे हैं।